नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. दिनांक 3 मई, आज का दिन आपके लिए कितना खास है, कितना बेहतर है, आज क्या-क्या करना है आपको, क्या विशेष पाना है आपको, ये पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। अ, जानकारी ये भी हम आपको दे दें कि कल से आप, कल परसों नरसों 3 दिन आप लखनऊ में मिल सकते हैं। तो आसपास के क्षेत्र के लोग कानपुर, उन्नाव, रायबरेली, जायस, सुल्तानपुर, जौनपुर, अयोध्या, फैजाबाद, बाराबंकी, गोंडा, बहराइच, बलरामपुर आदि समस्त शहर से, बनारस से भी लोग आ जाते हैं। कहीं से भी अगर आपको मिलने की इच्छा है तो हम आपका स्वागत करते हैं। खास तौर पे करियर को अपने शेप देने के लिए, शाइन देने के लिए हम आपका स्वागत करते हैं। जरूर आएं, अपनी शक्तियों को जागृत करें और एक सही मार्गदर्शन लेकर के जाएं। तो कार्यालय का नंबर आपके सामने है, उस पर आप व्हाट्सएप करिए और मिलने का समय ले लीजिएगा। आइए शुरुआत करते हैं आज की jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। वैशाख माह कृष्ण पक्ष दशमी तिथि है आज। चंद्रमा कुंभ राशि में, नक्षत्र शतभिषा और योग रहेगा ब्रह्म। तदनुसार दिनांक 3 मई दिन शुक्रवार। शुक्रवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, सुबह 10:30 से 12 बजे तक, और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह 7:30 से 9 बजे तक। राहु काल नए और शुभ कामों के लिए शास्त्रोक्त वर्जित है, नहीं किया जाता इसमें। और गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं, आपको काम, आपका काम पूरी तरह से बनता चला जाता है, शुभता जरूर मिलती है। आइए अब शुरुआत करते हैं आज के पूरे दिन का हाल, आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, चंद्रमा के कुंभ राशि में होने का प्रभाव यह रहेगा कि पढ़ाई आपकी आज ठीक होगी, व्यापार में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कई तरह से परेशानियां आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में कुछ बड़ी मजबूती प्राप्त करेंगे। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अनुकूल है, अवसर अच्छे दे रहा है। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या हो सकती है। उपाय के तौर पर आज किसी पौधे को जल दे दें। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत 50। वृषभ राशि, पढ़ाई में आज उतार चढ़ाव रहेगा, पढ़ाई आज कम हो पाएगी। दशमस्थ चंद्रमा है, शिक्षा में आज मामला हाथ से बाहर जा रहा है।
व्यापार आपका अच्छा चल रहा है, बिजनेस की चिंता कदापि न करें। बिजनेस को लेकर के आप जितना बेहतर कर सकते हैं उतना बेहतर करें। प्राइवेट सेक्टर में थोड़ा बहुत मामला हाथ से बाहर जाएगा। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। सरकारी क्षेत्र शुभता के साथ चल रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अनुकूल स्थिति में है। पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा है, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या हो सकती है आज। क्या उपाय करना है वृषभ वालों को? आज दही और चीनी सुबह सुबह सेवन कर लें। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत 50। मिथुन राशि, चंद्रमा आपके लिए आज भाग्य स्थान पर सुशोभित होंगे। पढ़ाई आज अच्छी चलेगी, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार थोड़ा बहुत नुकसान दे रहा है, बिजनेस पर कंसंट्रेट करें आप। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा और बेहतर परिणाम देगा। सरकारी क्षेत्र को नेक्स्ट लेवल पर ले जाने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा है, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज मिथुन राशि वालों को हल्दी का तिलक लगाना है। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कर्क राशि, चंद्रमा अष्टम भाव में रहेंगे। शिक्षा में उतार चढ़ाव का ग्राफ बना हुआ है। कुछ इमोशनल पार्ट आपका आज डाउन होगा, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस की चिंता कदापि ना करें, बिजनेस की स्थिति सकारात्मक है। प्राइवेट सेक्टर कुछ इधर उधर की बातों से आपको उलझा रहा है। सरकारी क्षेत्र को साधने का प्रयास करें, गवर्नमेंट सेक्टर को बेहतर ढंग से साधने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बेहतर रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज कर्क राशि वालों को डाइजेशन और आंख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? कर्क राशि वालों को आज प्रयोग के तौर पर अपने कंठ पर हल्दी का तिलक लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। सिंह राशि, सातवें का चंद्रमा है। पढ़ाई में आज कुछ इधर उधर की चीजें परेशान करेंगी। शिक्षा में बहुत कुछ सामान्य नहीं है। व्यापार को लेकर के आपको सजग रहना है, बिजनेस में रिस्क नहीं लेना है। पार्टनरशिप आपके लिए आज थोड़ा सा घातक होगा। प्राइवेट सेक्टर कुछ बेहतर परिणाम देगा, अनुकूल परिणाम देगा। प्राइवेट सेक्टर को साधने का प्रयास करें। सरकारी क्षेत्र की स्थिति सुधर रही है, गवर्नमेंट सेक्टर में स्थितियां सुधरेंगी।
दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति भावनात्मक भाव जागृत होंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से आज किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत चौवन। कन्या राशि, चंद्रमा का प्रभाव छठे भाव में है। पढ़ाई रुक रुक करके चल रही है, शिक्षा में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। व्यापार अच्छा है, बिजनेस की चिंता कदापि न करें, कुछ बेहतर करने का परिणाम आपको प्राप्त होगा। प्राइवेट सेक्टर इधर उधर से आपको कुछ उलझन पैदा करेगा, थोड़ा संभल कर साध कर चलें। सरकारी क्षेत्र को अनुकूल करने में आपको अनुकूलता प्राप्त होगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के साथ तालमेल बैठाने में आप कामयाब होंगे। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो बैक की प्रॉब्लम और हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? शहद लगा लीजिए रिंग फिंगर में और कंठ पे स्पर्श करिए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। तुला राशि, चंद्रमा आए आज आपके पंचम भाव में। पढ़ाई को आज खूब तरजीह देना पड़ेगा। शिक्षा में आज सकारात्मकता है। व्यापार की स्थिति उतार चढ़ाव से युक्त है। बिजनेस को बेहतर करने का प्रयास करें। प्राइवेट सेक्टर में मामला हाथ से बाहर जा रहा है, बहुत कुछ स्थितियां सामान्य नहीं है। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करते हुए गवर्नमेंट सेक्टर में बल देने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अनुकूलता के साथ है, पति पत्नी का साथ रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या और आंखों की दिक्कत रहेगी। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज तुला राशि वालों को अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ पाठ्य सामग्री दे दीजिए। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। वृश्चिक राशि, चतुर्थ भाव का चंद्रमा रहेगा। रुक रुक कर काम बनेंगे आज, लेकिन सुख महसूस होगा। भाग्येश होकर के चंद्रमा चौथे में आया है। पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में सुधार होगा, व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में लाभ के अवसर बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर को जितना बल देंगे उतना बेहतर परिणाम मिलेगा। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करने के लिए आपको आगे आना होगा। दाम्पत्य जीवन अनुकूलता के साथ चल रहा है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और पेट की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना है?
ओम दुम दुर्गायै नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। धनु राशि, तृतीय भाव का चंद्रमा रहेगा आज। शिक्षा की स्थिति को उतार चढ़ाव से युक्त प्राप्त करेंगे। पढ़ाई आज बहुत अच्छी नहीं हो पाएगी। व्यापार के लिए अनुकूल स्थितियां स्वतः पैदा होंगी। बिजनेस में कुछ बेहतर परिणाम आ रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर को आप आज कुछ अलग जोन में बल दीजिए। प्राइवेट सेक्टर में आपके लिए सुधार लाने की गुंजाइश है। सरकारी क्षेत्र इधर उधर की बातों से आपको परेशान करेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल की स्थिति आज आप साध लेंगे, संभाल लेंगे। एक दूसरे को समय दीजिएगा। स्वास्थ्य, हड्डियों की समस्या और लीवर की प्रॉब्लम होगी। क्या उपाय करना है? गुलाब जल दाहिनी हथेली पर लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत बावन। मकर राशि, द्वितीयस्थ चंद्रमा का प्रभाव आएगा। पढ़ाई थम कर चलेगी। शिक्षा में उतार चढ़ाव है, बहुत अच्छी शिक्षा नहीं हो पा रही है। व्यापार आपके हिसाब से और आपसे बेहतर रिजल्ट दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर आप पर ईश्वरीय कृपा देगा। आज लाभ के अवसर बनेंगे, शुभता रहेगी। सरकारी क्षेत्र थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव देगा। दाम्पत्य जीवन की बात अगर करें तो पति पत्नी एक दूसरे के प्रति आज अधूरा महसूस करेंगे। स्वास्थ्य, कमर दर्द की शिकायत, शुगर की स्थिति बिगड़ेगी। मकर राशि आज प्रयोग के तौर पर लाल चंदन से अपने मस्तक पर तिलक कर लें। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कुंभ राशि, चंद्रमा आपकी ही राशि में विराजमान है। मन प्रसन्न रहेगा आज। कुछ अधूरे कार्य आपके संपन्न होंगे। पढ़ाई में सुधार आएगा। आज कुछ बड़ा करने का चाह पूर्ण करेंगे। व्यापार अच्छा चल रहा है, निश्चिंत रहें। प्राइवेट सेक्टर आप पर कुछ नुकसान दे सकता है, रिस्क मत लीजिए। सरकारी क्षेत्र में वाहन का सुख, मकान का सुख। दाम्पत्य जीवन आज एक दूसरे के प्रति फुहार रहेगा शीतलता का, चीजें बहुत अनुकूल रहेंगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आंख की समस्या और दांतों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? अपने कंठ पर हल्दी का तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। अंतिम राशि मीन, बारहवें में चंद्रमा है। पढ़ाई कई तरह से आपको परेशान कर रही है। शिक्षा बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। व्यापार दमदार है, बिजनेस की चिंता कदापि न करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम दे रहा है। सरकारी क्षेत्र को आप आगे लेकर के जा रहे हैं, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए शुभ स्थिति में है। दाम्पत्य जीवन इधर उधर की चीज़ों से आपको उलझाएगा, थोड़ा सा समझदारी का परिचय दें। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कमर दर्द की शिकायत और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज अपने हाथों से किसी जरूरतमंद बच्चे को जल का दान कर दें। शुभ रंग आपके लिए स्लेटी, भाग्य प्रतिशत पचास। राशियों की स्थिति क्लियर हो गई होगी अब तो। चर्चा करेंगे आगे आज के सक्सेस की की, लेकिन आपको पुनः बता दें कि आज और गाजियाबाद मिल सकते हैं और कल से हम तीन दिन के लिए लखनऊ रहेंगे। तो आइए बात करते हैं आज के सक्सेस की की। दाहिने हाथ के मध्यमा उंगली में सरसों का तेल लगाकर अपने नाभि को छूकर ओम रांग राहवे नमः, ओम रांग राहवे नमः। शतभिषा नक्षत्र है आज चंद्रमा का। आज चंद्रमा की आत्मा में राहु बस रहा है। मंत्र जप लीजिए, रिजल्ट आपके सामने आएगा। आगे बढ़ेंगे और शुरुआत करते हैं अब आज के स्पेशल भाग्याक्षर का। मेष राशि, द अक्षर वृषभ सा, मिथुन राक्षर कर्क पा, सिंह का अक्षर कन्या जा, तुला हा अक्षर वृश्चिक झा, धनु था अक्षर मकर या कुंभ हा अक्षर मीन मा। शुभ भाग्याक्षर को चंद्र राशि के अनुसार लिखकर अपने पास रख लें। आगे बढ़ते हैं और अब चर्चा कर लेते हैं अगले सेगमेंट आयुष्मान भव की। तो आज पैदा हुए लोगों को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं हमारी तरफ से। ईश्वर आपको आगे लेकर के जाए, आप आगे बढ़ें, खूब आगे बढ़ें और उन्नति प्राप्त करें। जन्मदिन मुबारक हो। बात कर लेते हैं, देखें मूल क्या है जो समझना है आपको।
वो ये है कि शतभिषा नक्षत्र में आपका वर्षफल तैयार हो रहा है, तो पूरे वर्ष राहु के कारण उतार चढ़ाव बढ़ेगा। अगर आपका जन्म 3 मई को हुआ है तो इस वर्ष फल में ये अंतर आया। तो उपाय के तौर पर शिवालय जरूर जाइए। आज एक पीपल का पौधा वहां लगाइए और रुद्राभिषेक करवा लीजिए। सफाई कर्मचारी को जूते चप्पल अवश्य दें। आज जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है, रुद्राभिषेक आपको भी पति पत्नी को मिलकर करवाना है। एक माला गायत्री मंत्र का जाप करना है और किसी जरूरतमंद को लाल वस्त्र उपहार देना है। तो भैया आज के लिए इतना ही। अनुमति चाहेंगे तो मुलाकात करते हैं लखनऊ कल, परसों, नरसों, 3 दिन, 4 5 6 आए, मुलाकात होती है। नमस्कार, हैव ए नाइस डे। जय श्री कृष्णा, श्री राधे। आचार्य santosh santoshi के आगामी कार्यक्रम लखनऊ 4-5 मई, 6 मई से आप आचार्य श्री से गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। इंदौर 20-21 मई, पुणे 22-23 मई, मुंबई 25-26 मई, राजकोट 27-28 मई, अहमदाबाद 29-30 मई, उदयपुर 1-2 जून। इन तारीखों के अलावा बाकी तारीखों में आप गाजियाबाद मिलने का समय ले सकते हैं। मिलने के लिए कार्यालय के नंबर्स हैं nine nine one zero two nine one eight five zero, nine five six zero four four seven zero zero zero. आप इन नंबर पर अपना नाम और शहर का नाम लिखकर व्हाट्सएप कर दें। धन्यवाद।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल।
धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।